नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में DC MOTOR की कुछ इंपॉर्टेंट OPTCL के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है speed of motor is measured by. देखो जब हम किसी मोटर का स्पीड को मापते हैं, मेजर करते हैं, तब ये चार टाइप ऑफ मीटर में से कौन सा टाइप ऑफ मीटर को हम यूज करते हैं? एमीटर को यूज करते हैं, या वोल्ट मीटर को यूज करते हैं, या मेगर को यूज करते हैं, या टेकोमीटर को यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा, जब हम किसी मोटर का स्पीड को मेजर करते हैं, मापते हैं, तब हम टेकोमीटर का यूज करते हैं। Option number four is the correct answer. ये जो फिगर है, इस फिगर में देखो, ये जो है ये हमारा एक टेकोमीटर है और ये हमारा एक मोटर है। इस मोटर का स्पीड ये टेकोमीटर मेजर कर रहा है। तो देखो उसके बाद ये जो एमीटर होता है ये हमारा करंट का वैल्यू मेजर करता है, जो वोल्ट मीटर होता है वो वोल्टेज का वैल्यू मेजर करता है, और जो मेगर होता है वो हाई रेजिस्टेंस या इंसुलेशन रेजिस्टेंस का वैल्यू को मेजर करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option number four tachometer is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है starter is use to start the motor. देखो जब हम किसी मोटर को स्टार्ट करते हैं तब स्टार्टर का यूज क्यों किया जाता है? क्योंकि जो स्पीड होता है मोटर को उसको कम करना होता है, या जो फील्ड करंट होता है मोटर को उसका इंक्रीज करना ज़्यादा करना होता है, या जो आर्मेचर का जो स्टार्टिंग करंट होता है उसको कम करना होता है, या नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर होगा जब हम किसी मोटर को स्टार्ट करते हैं तब स्टार्टर का यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि जो आर्मेचर का स्टार्टिंग करंट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, उसका वैल्यू कम करने के लिए हम स्टार्टर का यूज करते हैं। Option number three is the correct answer. देखो ये हमारा एक DC MOTOR है, इसमें ये होता है आर्मेचर। जो आर्मेचर होता है इसका रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, वन ओम से भी कम होता है, हाफ ओम, लगभग हाफ ओम ही होता है। अगर इसका रेजिस्टेंस कम होगा तो स्टार्टिंग के टाइम इसका करंट बहुत ज़्यादा होगा, अगर बहुत ज़्यादा करंट होगा तो ये डैमेज बर्न हो सकता है। तो इसीलिए जो स्टार्टिंग करंट होता है उसको कम करने के लिए हम स्टार्टर को मोटर के स्टार्टिंग के टाइम स्टार्टर को यूज करते हैं। तो इसीलिए option number three the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है to start a DC shunt motor the type of starter use. देखो जब हम एक डीसी शंट मोटर को स्टार्ट करते हैं तब ये चार ऑप्शन में से कौन सा टाइप ऑफ स्टार्टर को हम यूज करते हैं? टू पॉइंट स्टार्टर को यूज करते हैं, या थ्री पॉइंट स्टार्टर को यूज करते हैं, या फोर पॉइंट स्टार्टर को यूज करते हैं, या ड्रम टाइप स्टार्टर को यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा जब हम किसी डीसी शंट मोटर को स्टार्ट करते हैं तब हम थ्री पॉइंट स्टार्टर का यूज करते हैं। Option number two is the correct answer. देखो ये जो फिगर है ये हमारा एक डीसी शंट मोटर है और ये हमारा एक थ्री पॉइंट स्टार्टर है। थ्री पॉइंट मीन्स देखो ये एल एक पॉइंट है, ये और एक पॉइंट है, ये और एक पॉइंट है, ये तीन पॉइंट होता है। तो इसलिए हमारा ये थ्री पॉइंट स्टार्टर को शंट मोटर की स्टार्ट के लिए यूज करते हैं। Option number two is the correct answer.
Then next question देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the field of a DC shunt motor get open. देखो जब एक डीसी शंट मोटर का जो फील्ड होता है, शंट फील्ड होता है, वो अगर ओपन होता है तब ये चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो जब उसका शंट फील्ड ओपन होता है तब वो मोटर रेटेड स्पीड में ही घूमता है, या उसका स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, या मोटर बंद हो जाता है, या उसका स्पीड रिड्यूस कम होता है। तो इसका आंसर होगा जब एक डीसी शंट मोटर का शंट फील्ड क्या होता है ना, ओपन होता है, तब क्या होगा ना, उस its speed will very high, उसका स्पीड बहुत ज़्यादा होता है। Option number two is the correct answer. देखो ये जो फिगर है, इस फिगर में ये हमारा डीसी शंट मोटर है, उसका ये फील्ड जो शंट फील्ड होता है, अगर ये फील्ड ओपन होगा तो ये जो करंट होता है ये इस डायरेक्शन में, इस सर्किट में नहीं आएगा, सिर्फ इस सर्किट में ही घूमेगा, करंट इस सर्किट में ही घूमेगा। तो ये जो सर्किट बनता है वो एक सीरीज मोटर जैसा ही होता है। तो सीरीज मोटर में क्या होता है ना, सीरीज मोटर का स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए जब एक शंट मोटर का शंट फील्ड ओपन होता है तब उसका स्पीड क्या होता है ना, वेरी हाई, बहुत ज़्यादा होता है। Option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है by flux control method of speed control of a DC shunt motor we can obtain speed. देखो जब एक डीसी शंट मोटर को हम फ्लक्स कंट्रोल मेथड से स्पीड को कंट्रोल करेंगे तब ये चार ऑप्शन में से कौन सा होगा, उसका स्पीड नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा होगा, या उसका नॉर्मल स्पीड से कम होगा उसका स्पीड, या कभी-कभी ज़्यादा भी होगा और कभी-कभी कम भी होगा, या नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर होगा जब हम किसी डीसी शंट मोटर का स्पीड को फ्लक्स कंट्रोल मेथड से कंट्रोल करेंगे तब हमें कभी-कभी option number three above as well below of the normal speed, means कभी-कभी नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड भी मिलेगा और कभी-कभी नॉर्मल स्पीड से कम भी मिलता है। Option number three is the correct answer. तो कैसे होता है देखो, जो हमारा फ्लक्स कंट्रोल मेथड, मेथड होता है डीसी शंट मोटर का, देखो ये एक मेथड है, ये होता है हमारा फील्ड कंट्रोल मेथड, और ये जो होता है ये आर्मेचर कंट्रोल मेथड। देखो ये आर्मेचर के साथ ये रजिस्टर सीरीज में है तो इसलिए इसको आर्मेचर कंट्रोल मेथड कहते हैं, और ये फील्ड शंट फील्ड के साथ जो ये रजिस्टर पर है तो इसलिए इसको क्या कहते हैं ना, फील्ड कंट्रोल मेथड कहते हैं। तो ये जो फील्ड कंट्रोल, ये जो हमारा आर्मेचर कंट्रोल मेथड होता है ये नॉर्मल स्पीड से बिलो स्पीड देता है। जब हम आर्मेचर कंट्रोल मेथड से डीसी शंट मोटर का स्पीड को कंट्रोल करते हैं तब नॉर्मल स्पीड से बिलो स्पीड हमें मिलता है, और जब एक डीसी शंट मोटर को फील्ड कंट्रोल मेथड से स्पीड कंट्रोल करते हैं तब हमें नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड मिलता है। तो इसीलिए जब हम फ्लक्स कंट्रोल मेथड से एक डीसी शंट मोटर का स्पीड को कंट्रोल करते हैं तब हमें एबव भी नॉर्मल स्पीड से एबव स्पीड भी मिलता है और नॉर्मल स्पीड से बिलो स्पीड भी मिलता है। Option number three is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of speed control method of DC series motor has achieved higher than the normal speed. देखो ये हमारा डीसी सीरीज मोटर है, डीसी सीरीज मोटर में कौन सा टाइप ऑफ स्पीड कंट्रोल में हमें नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड, नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड मिलता है? आर्मेचर डाइवर्टेड कंट्रोल मेथड में, या फील्ड फील्ड डाइवर्टेड मेथड में, या टैप्ड फील्ड कंट्रोल मेथड में, या नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर होगा जो हमारा होता है आर, जो हमारा होता है फील्ड डाइवर्टेड मेथड, ये वाला ऑप्शन नंबर टू। जब फील्ड डाइवर्टेड मेथड होता है उस स्पीड, इस मेथड में अगर हम एक डीसी सीरीज मोटर का स्पीड को कंट्रोल करेंगे तो हमें नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड, हायर स्पीड मिलेगा। Option number two is the correct answer. देखो ये जो होता है ये हमारा एक फील्ड डाइवर्टर मेथड है और ये जो होता है ये हमारा आर्मेचर डाइवर्टर मेथड है सीरीज, सीरीज मोटर का। देखो ये जो सीरीज है सीरीज फील्ड के साथ ये रजिस्टर पैरेलल में कनेक्शन होता है, तो फील्ड के साथ पैरेलल में है इसलिए इसको क्या कहते हैं ना फील्ड डाइवर्टर मेथड। इधर देखो आर्मेचर के साथ पैरेलल में रजिस्टर, तो आर्मेचर के साथ पैरेलल में है इसलिए इसको क्या कहते हैं आर्मेचर डाइवर्टर मेथड। तो जो सीरीज डाइवर्टर मेथड होता है इस मेथड से हम क्या होता है ना हमें नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड मिलता है। Option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following method is not used for speed control of DC series motor. देखो डीसी सीरीज मोटर का जो स्पीड कंट्रोल होता है तो इधर चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा मेथड को हम यूज नहीं करते हैं डीसी सीरीज मोटर का स्पीड कंट्रोल करने के लिए। यह होता है फील्ड डाइवर्टर मेथड, तो इसको यूज करते हैं तो ये ऑप्शन नहीं होगा। आर्मेचर डाइवर्टर मेथड इसको भी यूज करते हैं तो ये भी करेक्ट आंसर नहीं होगा। Variation in apply voltage of the ये होगा करेक्ट आंसर। और जो टैप्ड फील्ड होता है इसको हम नहीं करते हैं तो option number three is the correct answer. DC series motor में हम variation in apply voltage method को यूज नहीं करते हैं। Option number three is the correct answer. Then next question देखो, which of the following method is not use to control the speed of DC shunt motor. देखो डीसी शंट मोटर की स्पीड को भी कंट्रोल करने के लिए जो ये चार मेथड में से कौन सा टाइप ऑफ मेथड को हम यूज नहीं करते हैं। देखो जो हमारा आर्मेचर कंट्रोल मेथड होता है इसको डीसी शंट के लिए यूज करते हैं तो ये आंसर नहीं होगा। फील्ड कंट्रोल मेथड को भी यूज करते हैं डीसी शंट मोटर के लिए तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। वार्ड लियोनार्ड मेथड भी हम यूज करते हैं डीसी शंट मोटर के लिए तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन जो फील्ड डाइवर्टर मेथड होता है इसको हम यूज नहीं करते हैं डीसी शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल करने के लिए, इसको हम यूज नहीं करते हैं, तो ये होगा करेक्ट आंसर। क्योंकि जो फील्ड डाइवर्टर मेथड होता है इसको हम डीसी सीरीज मोटर के लिए स्पीड कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं, तो option number four is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है DC three point starter is use to start. देखो जो हमारा थ्री पॉइंट स्टार्टर होता है वो ये चार ऑप्शन में से कौन सा टाइप ऑफ मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज करते हैं। सीरीज मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज करते हैं, या शंट मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज करते हैं, या कंपाउंड मोटर को स्टार्ट करने के लिए यूज करते हैं, या नन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जब हम कि एक डीसी शंट मोटर को स्टार्ट करते हैं ऑप्शन नंबर टू, जब हम एक डीसी शंट मोटर को स्टार्ट करते हैं तब हम कौन सा टाइप ऑफ स्टार्टर यूज करते हैं ना, डीसी थ्री पॉइंट स्टार्टर को यूज करते हैं डीसी शंट मोटर को स्टार्ट करने के लिए। Option number two is the correct answer. ये फिगर है, ये हमारा डीसी शंट मोटर है और ये हमारा थ्री पॉइंट स्टार्टर है। Option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है NVC of starter is connected in dash shunt field. देखो जो एनवीसी नौ वोल्ट कॉइल होता है, एनवीसी ये हमारा एक थ्री पॉइंट स्टार्टर का एक पार्ट है, थ्री पॉइंट स्टार्टर का एक पार्ट है एनवीसी। इस ये जो स्टार्टर का होता है वो शंट फील्ड के साथ सीरीज में कनेक्शन होता है या पैरेलल में कनेक्शन होता है या सीरीज पैरेलल में होता है या नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर होगा जो एनवीसी होता है थ्री पॉइंट स्टार्टर का नौ वोल्ट कॉइल होता है वो शंट फील्ड के साथ सीरीज में कनेक्शन होता है। Option number one is the correct answer. देखो ये फिगर देखो, ये हमारा एक डीसी शंट मोटर है, ये शंट फील्ड है और ये जो है ये हमारा स्टार्टर का एनवीसी है, नौ वोल्ट कॉइल, नौ वोल्ट कॉइल ये जो होता है नौ वोल्ट कॉइल। तो ये शंट फील्ड के साथ देखो सीरीज में कनेक्शन हुआ है, तो इसीलिए इसका आंसर होगा शंट मोटर का जो शंट फील्ड होता है, शंट फील्ड होता है वो एनवीसी के साथ सीरीज में कनेक्शन होता है। Option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है या DC series motor is most suitable for. देखो जो डीसी सीरीज मोटर होता है वो ये चार ऑप्शन में से कहाँ पर यूज किया जाता है? क्रेन में यूज किया जाता है या पंप में यूज किया जाता है या लेथ मशीन में यूज किया जाता है या पंच प्रेस में यूज किया जाता है। तो इसका आंसर होगा जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसको हम क्रेन में यूज करते हैं। Option number one is the correct answer. क्योंकि जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसका स्टार्टिंग टॉर्क, स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा वेरी हाई होता है, इसीलिए हम क्रेन में डीसी सीरीज मोटर का यूज करते हैं। ये जो फिगर है ये हमारा एक डीसी सीरीज मोटर का फिगर है, क्योंकि आर्मेचर के साथ सीरीज फील्ड, ये सीरीज फील्ड है। तो option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the torque developed by a DC motor is directly proportional to. देखो जो टॉर्क होता है वो ये चार ऑप्शन में से किसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? Flux per pole into armature current या armature resistance into apply voltage या armature resistance into armature current या नन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जो टॉर्क डेवलप्ड होता है DC MOTOR में वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है flux per pole into armature current. Option number one is the correct answer. Torque is directly proportional to flux into armature current, very very important. Torque is directly proportional to flux into armature current. तो option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है carbon brush are preferable to copper brushes because. देखो जो कार्बन ब्रशेस होता है वो कॉपर ब्रशेस से क्यों अच्छा होता है? बिकॉज जो कार्बन ब्रश होते हैं दे हैव लॉन्गर लाइफ, उसका लाइफ ज़्यादा लॉन्ग लाइफ के लिए लास्टिंग करता है, या दे रिड्यूस आर्मेचर रिएक्शन, या जो कार्बन ब्रश होता है वो आर्मेचर रिएक्शन को कम करता है, या दे हैव लोअर रेजिस्टेंस, या जो कार्बन ब्रश होता है उसका रेजिस्टेंस कम होता है, या दे रिड्यूस स्पार्किंग, वो जो कार्बन ब्रश होता है वो स्पार्किंग को कम करता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, जो कार्बन ब्रश होता है उसको हम कॉपर ब्रश से ज़्यादा प्रीफरेबल इसलिए देते हैं क्योंकि कार्बन ब्रश में स्पार्किंग कम होता है, जिससे लॉस भी कम होता है। Option number four is the correct answer. ये फिगर देखो, इस फिगर में जो कार्बन ब्रश होता है ये होता है कार्बन ब्रश, ये दोनों हमारा कार्बन ब्रश होते हैं। ये जो ये रोटेटिंग पार्ट है और ये फिक्स पार्ट है। तब जब एक रोटेटिंग पार्ट के पास जब एक फिक्स पार्ट को टच करेंगे तब स्पार्किंग होता है। तो इस एक जो कार्बन होता है उसमें स्पार्क बहुत कम होता है, इसीलिए कार्बन को हम कार्बन ब्रश में ब्रश में कार्बन का यूज करते हैं। Option number four is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the relation between torque and armature current of DC shunt motor. देखो ये डीसी शंट मोटर जो आर्मेचर के साथ जिसका फील्ड शंट में पैरेलल में होता है वो डीसी शंट मोटर होता है। तो एक डीसी शंट मोटर में टॉर्क और आर्मेचर करंट ये दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है? Torque is directly proportional to armature current, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, या टॉर्क आर्मेचर करंट का स्क्वायर के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, या नॉन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जब एक डीसी शंट मोटर होता है, शंट मोटर में टॉर्क और आर्मेचर करंट दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। Option number one is the correct answer, very very important. DC shunt motor में टॉर्क और आर्मेचर करंट दोनों आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। और अगर ये शॉर्ट मोटर, शॉर्ट मोटर के बदले सीरीज मोटर होता तब क्या होता ना, torque is directly proportional to armature current का स्क्वायर होता है, है ना, हो गया। तो सीरीज मोटर के लिए स्क्वायर होता है और शॉर्ट मोटर के लिए सिर्फ torque is directly proportional to armature current. Option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which field of a differential compound motor is short circuited before starting. देखो जो हमारा डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर होता है, कंपाउंड मोटर मीन्स वहाँ पर सीरीज फील्ड भी होता है, शॉर्ट फील्ड भी होता है। तो कौन सा फील्ड को हम शॉर्ट करेंगे जब स्टार्ट करते हैं एक डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को? सीरीज फील्ड को शॉर्ट करते हैं या शॉर्ट फील्ड को शॉर्ट करते हैं या आर्मेचर फील्ड को शॉर्ट कर, शॉर्ट करते हैं या नन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जब हम किसी डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को स्टार्ट करते हैं तब उस मोटर का जो सीरीज फील्ड होता है उसको शॉर्ट करना पड़ता है। Option number one is the correct answer. अगर हम नहीं करेंगे तो मोटर का जो रोटेशन का डायरेक्शन था वो डिफरेंट डायरेक्शन में घूमेगा, उल्टा डायरेक्शन में घूमेगा। मान लो ये एक आर्मेचर है, ये हमारा डिफरेंस डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर का ये आर्मेचर है, उसके साथ ये हमारा सीरीज फील्ड है और यह पैरेलल फील्ड है। तो ये जो सीरीज फील्ड है, जब हम इसको स्टार्ट करते हैं तब इसको हम शॉर्ट करते हैं। ये जो सीरीज फील्ड होता है इसको शॉर्ट करते हैं, तो अगर नहीं करेंगे तो ये जो मोटर होता है वो ये अपोजिट डायरेक्शन में घूमेगा। तो इसीलिए डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर का जब हम स्टार्ट करते हैं तब तो पहले उसका सीरीज फील्ड को हम शॉर्ट सर्किट करते हैं। Option number one is the correct answer. Very very important question. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the relation between the speed and armature current of a DC series motor. देखो जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसमें स्पीड और आर्मेचर करंट ये दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है। Speed directly proportional to armature current होता है, या speed inversely proportional to armature current होता है, या speed and armature current independent, कोई किसी पर डिपेंड नहीं करता है, या नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर होगा जो डीसी सीरीज मोटर का जो स्पीड होता है और आर्मेचर करंट होता है दोनों आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। Option number two is the correct answer. क्योंकि देखो स्पीड का एक फॉर्मूला है, speed is directly proportional to back EMF divide by flux होता है। तो देखो इधर स्पीड और फ्लक्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और जब फ्लक्स होता है वो आर्मेचर करंट के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो इसीलिए जो स्पीड होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर्मेचर करंट के साथ, क्योंकि फ्लक्स और आर्मेचर करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो इसीलिए फ्लक्स और आर्मेचर करंट आपस में दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। Option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the relation between armature torque and shaft torque. देखो आर्मेचर का टॉर्क और शाफ्ट का टॉर्क ये दोनों के बीच में रिलेशन क्या आता है। आर्मेचर टॉर्क और शाफ्ट टॉर्क दोनों बराबर इक्वल होते हैं, या आर्मेचर टॉर्क ज़्यादा होता है शाफ्ट टॉर्क से, या आर्मेचर टॉर्क कम होता है शाफ्ट टॉर्क से, या नन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जो आर्मेचर टॉर्क होता है, जो आर्मेचर टॉर्क होता है उसका वैल्यू ज़्यादा होता है शाफ्ट की टॉर्क से। Option number two is the correct answer. देखो ये जो फिगर है इसमें शाफ्ट कौन है, ये जो, ये जो मेटल है ये शाफ्ट होता है, आर्मेचर कौन है, ये जो है ये आर्मेचर है। तो इसका, तो इसका टॉर्क, ये जो, ये जो आर्मेचर है इसका टॉर्क और इसका टॉर्क, तो किसका टॉर्क ज़्यादा है ना, ये जो आर्मेचर है इसका टॉर्क ज़्यादा होता है, शाफ्ट जो होता है इसका टॉर्क कम होता है। तो इसीलिए armature torque is greater than shaft torque. Option number two is the correct answer, याद रखना। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the direction of DC motor can be changed by. देखो जो हमारा DC MOTOR होता है, जो, जो DC MOTOR होता है वो जिस डायरेक्शन में घूमता है तो हम कैसे उसका डायरेक्शन को रिवर्स करेंगे, कौन सी मेथड में हम उसको डायरेक्शन, रोटेशन ऑफ डायरेक्शन को रिवर्स, रिवर्स करेंगे। By interchanging the wire of supply, जो सप्लाई वायर होता है उसको चेंज करने से मोटर का डायरेक्शन रिवर्स होता है, या by changing the direction of current in armature, या आर्मेचर में जो करंट फ्लो होता है जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है उसका डायरेक्शन चेंज करने से मोटर का डायरेक्शन चेंज होता है, या by changing the direction of current in armature और फील्ड, या आर्मेचर का भी करंट का डायरेक्शन चेंज करेंगे और फील्ड का भी करंट, करंट का डायरेक्शन चेंज करने से जो DC MOTOR होता है उसका डायरेक्शन चेंज होगा, या नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर होगा जब हमें किसी DC MOTOR का डायरेक्शन ऑफ रोटेशन जिस डायरेक्शन में रोटेट करता है, घूमता है, उसको चेंज करना होता है, तब हम क्या करेंगे ना, ऑप्शन नंबर टू जो आर्मेचर में जो जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है उसको चेंज करना होगा। Option number two is the correct answer. तो देखो ये जो ये जो ये हमारा एक DC MOTOR है, इसका ये आर्मेचर है, तो इसमें करंट की इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, तो अगर हम इस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेंगे तो क्या होगा ना, ये जो मोटर है ये उसका डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में घूमेगा। और अगर ये सिर्फ, सिर्फ आर्मेचर का डायरेक्शन करंट का डायरेक्शन चेंज करेंगे या सिर्फ सीरीज फील्ड का डायरेक्शन करंट, अगर करंट इस डायरेक्शन में फ्लो, फ्लो हो रहा है इस मोटर का फील्ड का, अगर हम इसका भी डायरेक्शन चेंज करेंगे तब भी क्या होगा ना, मोटर उल्टा डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में घूमेगा। अगर हम एक साथ इसका भी जो आर्मेचर है उसका भी डायरेक्शन चेंज करेंगे, देखो अगर हम आर्मेचर जो इसका भी करंट का डायरेक्शन चेंज करेंगे और फील्ड का भी डायरेक्शन चेंज करेंगे तब क्या होगा ना, मोटर का डायरेक्शन चेंज नहीं होगा। जब डायरेक्शन का चेंज करना होता है आइदर हम इसका डायरेक्शन आर्मेचर का डायरेक्शन चेंज करेंगे या फील्ड, फील्ड का डायरेक्शन चेंज करेंगे, किसी एक का डायरेक्शन चेंज करना होगा। अगर हम दोनों का डायरेक्शन चेंज करेंगे तो मोटर का डायरेक्शन चेंज नहीं होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखो, किसी एक का डायरेक्शन चेंज करना होगा, आइदर फील्ड का डायरेक्शन चेंज करेंगे या आर्मेचर का डायरेक्शन चेंज करेंगे। अगर दोनों का डायरेक्शन चेंज करेंगे तो मोटर का डायरेक्शन चेंज नहीं होगा। तो इसीलिए जब हम the direction of DC motor जब चेंज करते हैं तो अब हम क्या करते हैं ना, आर्मेचर का by changing the direction of current in armature, armature का करंट का डायरेक्शन चेंज करते हैं। Option number two is the correct, correct answer. या are direction change the direction of current in field भी हो सकता है, सिर्फ फील्ड या सिर्फ आर्मेचर, ना ही दोनों। तो option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है direction of rotation of DC motor can be determined by. देखो एक DC MOTOR है वो कौन सा डायरेक्शन में घूम रहा है, डायरेक्शन रोटेशन वो हम ये चार में से कौन सा रोल लॉ के मुताबिक हमें मालूम होगा, एम्पियर्स लॉ के मुताबिक या फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल के मुताबिक या फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल के मुताबिक या लेंज लॉ के मुताबिक। तो इसका आंसर होगा जब हमें DC MOTOR का रोटेशन ऑफ डायरेक्शन मालूम करना होगा तब हम क्या करेंगे ना, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल के मुताबिक हमें मालूम होगा कि DC MOTOR कौन सा डायरेक्शन में घूम रहा है। Option number two is the correct answer. और अगर direction of rotation of DC जो अगर ये जो फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल है ये हमारा डीसी जनरेटर के लिए है, याद रखना Fleming's right hand rule DC generator के लिए और Fleming's left hand rule DC motor के लिए। तो इस क्वेश्चन का answer option number two is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the mechanical power developed in a DC motor is maximum when back EMF is equal to dash of the apply voltage. Very very important. जब एक DC MOTOR का मैकेनिकल पावर डेवलप मैक्सिमम होता है, सबसे ज़्यादा होता है, तब तो जब बैक ईएमएफ होता है और जो अप्लाई वोल्टेज होता है दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है। देखो ये इधर ये बैक ईएमएफ और ये अप्लाई वोल्टेज, ये दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है। जो बैक ईएमएफ होता है वो अप्लाई वोल्टेज से दो, दो गुना होता है, या हाफ होता है, या वन बाई थर्ड होता है, या नन ऑफ दी। तो इसका आंसर होगा जो बैक ईएमएफ होता है उसका वैल्यू क्या होता है, अप्लाई वोल्टेज का हाफ होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये वाला इक्वेशन याद रखो। जब एक DC MOTOR का मैकेनिकल पावर मैक्सिमम होता है तब क्या होता है ना, उस DC MOTOR का बैक ईएमएफ का वैल्यू अप्लाई वोल्टेज का हाफ होता है। ये जो बैक ईएमएफ है ईबी, इसका वैल्यू इस अप्लाई वोल्टेज का हाफ होता है। तो option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैक ईएमएफ अपोजेस। देखो जो बैक ईएमएफ, ईएमएफ होता है वो इनमें से किसको अपोज करता है, अप्लाइड ईएमएफ को अपोज करता है, या अप्लाइड करंट को अपोज करता है, या एडी करंट को अपोज करता है, या नन ऑफ दिस. तो इसका आंसर होगा जो बैक ईएमएफ होता है वो अप्लाइड ईएमएफ को अपोज करता है। Option number one is the correct answer. देखो बैक ईएमएफ क्या है, कौन सा है, आर्मेचर में बैक ईएमएफ होता है, ये आर्मेचर है, इस आर्मेचर में बैक ईएमएफ क्रिएट होता है। इसका डायरेक्शन देखो इस डायरेक्शन में है, लेकिन जब वोल्टेज है, वोल्टेज कुछ इस डायरेक्शन में आ रहा है, तो ये जो बैक ईएमएफ किसको अपोज कर रहा है ना, ये जो वोल्टेज ईएमएफ होता है, अप्लाइड ईएमएफ होता है, उसको ये बैक ईएमएफ अपोज करता है। Option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है this speed of a dash motor is practically constant. देखो इधर क्यूमुलेटिवली कंपाउंड मोटर है और सीरीज मोटर है, डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर है, शंट मोटर है, तो इनमें से कौन सा मोटर का स्पीड प्रैक्टिकली कांस्टेंट होता है? तो इसका आंसर होगा जो shunt motor, DC shunt motor होता है ऑप्शन नंबर फोर, उसका स्पीड प्रैक्टिकली कांस्टेंट होता है। Option number four is the correct answer. ये जो फिगर है ये हमारा डीसी शंट मोटर है, आर्मेचर के साथ इसका फील्ड शंट में पैरेलल में है, इसलिए हमारा ये डीसी शंट मोटर है। Option number four is the correct answer. Then the next question क्या है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है which motor is used in cranes. देखो क्रेन में हम ये चार ऑप्शन में से कौन सा टाइप ऑफ मोटर को यूज करते हैं, डीसी सीरीज मोटर को यूज करते हैं, या डीसी शंट मोटर को यूज करते हैं, या डीसी कंपाउंड मोटर को यूज करते हैं, या नन ऑफ दी। तो इसका आंसर होगा जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसको हम क्रेन में यूज करते हैं, क्योंकि हाई स्टार्टिंग के लिए, स्टार्टिंग टॉर्क के लिए। Option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the value of back EMF in DC motor is maximum at. देखो जो बैक ईएमएफ होता है उसका वैल्यू, एक DC MOTOR का जो बैक ईएमएफ उसका वैल्यू कब ज़्यादा होता है, नो लोड जब होता है मोटर तब होता है, या जब फुल लोड होता है, या हाफ फुल लोड होता है, या नन ऑफ दी। तो इसका आंसर होगा जब DC motor no load condition में होता है। Option number one is the correct answer.
जब DC MOTOR में कोई भी लोड नहीं होगा, नो लोड कंडीशन में होता है, तब बैक ईएमएफ ईबी का वैल्यू सबसे ज़्यादा होता है। Very very important, option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the power written on a name plate of DC motor is always. देखो ये हमारा एक DC MOTOR है, इसमें जो नेम प्लेट होता है उसमें इसका पावर जो नेम प्लेट होता है उसमें इसका पावर लिखा होता है, कितना phase, three phase one phase लिखा हुआ होता है। तो जब पावर लिखा हुआ होता है वो उस ये चार ऑप्शन में से किसके मुताबिक लिखा हुआ होता है, ये मोटर जितना पावर ड्रॉन करता है उसके मुताबिक, या जो पावर ड्रॉन इन के वी ए में जो जितना पावर ड्रॉन करता है उससे उसके मुताबिक लिखा हुआ होता है, या जो ये जो मोटर होता है वो किलो वाट के मुताबिक जो, जो उसके मुताबिक लिखा हुआ ये नंबर प्लेट में लिखा हुआ होता है, या the output power available at the shaft, ये जो शाफ्ट है, ये, ये जो शाफ्ट है इस शाफ्ट में जितना पावर आउटपुट मिलता है उसके मुताबिक इस प्लेट में लिखा हुआ होता है, या ग्रॉस पावर के मुताबिक लिखा हुआ होता है। तो इसका आंसर होगा जो हमारा DC MOTOR होता है उसके ऊपर जो नेम प्लेट होता है उसमें ये जो शाफ्ट होता है इस ये जितना पावर आउटपुट होगा, इसमें जितना पावर आउटपुट होगा वही इस नेम प्लेट में लिखा हुआ होता है। Very very important, option number three is the correct answer. The output power available at the shaft, ये जो शाफ्ट है इस शाफ्ट में जितना पावर आउटपुट मिलता है वही इस नेम प्लेट में लिखा हुआ होता है। तो option number three is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the armature current drawn by a DC motor is proportional to. देखो जो हमारा एक DC MOTOR होता है उसमें जो आर्मेचर करंट होता है वो किसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, अप्लाइड ईएमएफ के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या दी टॉर्क रिक्वायर्ड के मुताबिक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या फ्लक्स रिक्वायर्ड के मुताबिक होता है, या स्पीड ऑफ द मोटर के साथ होता है। तो इसका आंसर होगा देखो जो हमारा DC MOTOR होता है उसमें क्या होता है ना, torque is directly proportional to flux into armature current होता है। तो इस इक्वेशन में टॉर्क और आर्मेचर करंट ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इसीलिए DC MOTOR में जो फ्लक्स जो आर्मेचर करंट होता है वो टॉर्क के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Option number one is the correct answer. और एक बात याद रखो, जो डीसी सीरीज मोटर होता है, सीरीज मोटर में फ्लक्स होता है आर्मेचर करंट के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और जो हमारा शंट मोटर में टॉर्क होता है directly proportional to armature current. लेकिन ये यहाँ पर ना ही सीरीज ना ही शंट कोई भी मोटर का स्पेशल मोटर का मेंशन नहीं है, इसीलिए हम क्या करेंगे ना, जो DC MOTOR होता है उसका जो आर्मेचर करंट होता है वो टॉर्क के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Option number two is the correct answer. Then देखो next question, When an electric train moves down a hill the DC series motor then act as. देखो मान लो ये एक हिल है, इस, इसमें एक ट्रेन ऊपर की तरफ जा रहा है और नीचे की तरफ आ रहा है। तो देखो जब एक मोटर हिल, हिल और उसका पीक पॉइंट के पास पहुँचने के बाद जब नीचे की तरफ आता है एक ट्रेन, तो अब इसमें जो ट्रेन के, ट्रेन में जो मोटर होता है वो एक डीसी सीरीज के सीरीज मोटर जैसा काम करता है, या एक डीसी शंट मोटर जैसा काम करता है, या एक डीसी सीरीज जनरेटर के जैसा काम करता है, या एक डीसी शंट जनरेटर जैसा काम करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो इसका आंसर होगा जब एक ट्रेन नी-, नीचे की तरफ आता है तब एक डीसी सीरीज जनरेटर जैसा काम करता है। Option number 1 is the correct answer. लेकिन जो ट्रेन होता है उसमें नॉर्मली हम क्या यूज करते हैं, डीसी सीरीज मोटर यूज करते हैं। लेकिन जब वो नीचे की तरफ आता है वो तब क्या होता है ना, वो डीसी जनरेटर जैसा काम करता है। Option number 3 is the correct answer. DC motor DC generator जैसा काम करता है। Option number 3 is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है motor use in electric traction. देखो जो रेल, रेलवे में जो इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन होता है उसमें कौन सा टाइप ऑफ मोटर का यूज किया जाता है। डीसी कंपाउंड मोटर का यूज किया जाता है, या डीसी शंट मोटर का यूज किया जाता है, या डीसी सीरीज मोटर का यूज किया जाता है, या DC long shunt compound motor का यूज किया जाता है। तो इसका आंसर होगा इंडियन जो रेलवे होता है, रेलवे में जो इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन होता है उसमें हम डीसी सीरीज मोटर का यूज करते हैं। Option number 1 is the correct answer. Very very important question. Option number 1 is the correct answer. Then next question क्या है देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है in a series motor the magnetic field flux stand by. देखो एक सीरीज मोटर में जब मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो आर्मेचर करंट के साथ रिलेशन क्या होता है। देखो जब मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो प्रोपोर्शनल होता है आर्मेचर, आर्मेचर करंट के साथ, या जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो आर्मेचर करंट के साथ इक्वल होता है, या जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो आर्मेचर करंट के साथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है या कांस्टेंट रहता है। तो देखो मैंने अभी बोला जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स और आर्मेचर करंट दोनों क्या होते हैं ना आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो इसलिए option number 1 is the correct answer. 1 point याद रखो, टॉर्क इज इक्वल टू क्या होता है ना फ्लक्स इनटू आर्मेचर करंट होता है, तो ये होता है। लेकिन जो डीसी सीरीज मोटर होता है वहाँ पर फ्लक्स और आर्मेचर करंट दोनों प्रोपोर्शनल होते हैं, तो इसीलिए क्या होता है सीरीज मोटर में torque is directly proportional to flux, और इसके बदले में फ्लक्स लिखेंगे क्योंकि ये दोनों हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो दो प्लस होता है, तो इसलिए torque is directly proportional to armature current का स्क्वायर होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये होता है डीसी सीरीज मोटर में। डीसी सीरीज मोटर में torque is directly proportional to armature current का स्क्वायर होता है। लेकिन डीसी शंट मोटर में सिर्फ क्या होता है ना, torque is directly proportional to armature current होता है, क्योंकि जब फ्लक्स होता है, जब फ्लक्स होता है वो डीसी शंट मोटर में, शंट मोटर में कांस्टेंट रहता है। तो इस क्वेश्चन का answer option number 1 is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है if the back EMF is absent in a DC motor then the motor का क्या होगा। देखो जब DC MOTOR में जब बैक ईएमएफ जो आर्मेचर में प्रोड्यूस होता है वो अगर नहीं होगा, एब्सेंट रहेगा, तब ये चार ऑप्शन में से मोटर का हाल क्या होगा। मोटर वेरी हाई स्पीड में घूमेगा, या मोटर वेरी लो स्पीड में घूमेगा, या मोटर बर्न जल जाएगा, या motor will not at all, motor run नहीं करेगा। तो इसका आंसर होगा जब एक DC MOTOR का बैक ईएमएफ टोटली एब्सेंट रहता है, जीरो होता है, तब क्या होगा ना, motor will burn. Option number three the correct answer, very very important. जब मोटर में बैक ईएमएफ का वैल्यू जीरो होगा तब मोटर क्या होगा ना, burn. Option number three the correct answer. और आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।